हेलो एवरीवन, आज मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने गार्डन को कैसे सुंदर बनाएं, उसको कैसे अट्रैक्टिव बनाएं। इसके लिए आपको छोटी-छोटी चीज़ें चाहिए होंगी। ये जैसे पत्थर, ये रेत में हमको मिल जाते हैं। ये छोटे बड़े किसी भी साइज़ के आप अपने गार्डन के हिसाब से ले सकते हैं। और आपको इनका ओरिजिनल कलर पसंद है तो ठीक है, वरना आप इनको कलर कर सकते हैं। और आप अगर थोड़ा खर्चा करना चाहते हैं तो आपको ये कलर वाले पत्थर बाज़ार में भी मिल जाएंगे। ये चालीस रुपये का पैकेट आता है, जिस जो आप अपने गमले में सजा सकते हैं, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। उसके बाद बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें आती हैं, वॉल हैंगिंग, ये देखिए, ये भी अब गार्डन में लगे बहुत सुंदर लगते हैं और सुबह जब हवा चलती है तो बजते हैं तो बहुत अच्छी आवाज़ आती है इनकी। इसी तरह की आजकल बहुत सारे ड्रीम कैचर वगैरह भी चल रहे हैं, जिनसे हम अपने गार्डन को सजा सकते हैं और सुंदर बना सकते हैं। आप सिर्फ प्लांट भर मत लगाएं, उसमें थोड़ा सजाएं भी उसको, तो आपका गार्डन बहुत अट्रैक्टिव लगेगा। इसके बाद जो भी आपके पास गमले हैं या जो भी आपके पास प्लांट हैं, आप उनको स्टेप में लगाएं। थोड़ा बड़े गमले पीछे की तरफ और थोड़े छोटे गमले आगे की तरफ जमाएं। जैसे आपके पास गमले और स्पेस है उस हिसाब से जमाएं। आप उसको सेमी सर्कल भी जमा सकते हैं। अगर आपके घर में एक कॉर्नर है तो कॉर्नर भी जमा सकते हैं। आपके पास अगर पांच गमले भी हैं तो भी आप उनको सुंदर तरीके से बना के रख सकते हैं। वो भी मैं अलग से कुछ वीडियो बनाऊंगी जो मैं बताऊंगी कि आप अपने गमलों को कैसे रखें। आपके पास अगर छोटे पॉट हैं तो आप उसमें भी प्लांट लगा सकते हैं। मैं आपको बता दूंगी कि आप कौन से प्लांट छोटे पॉट में लगाएं। और आपके पास कुछ बड़े प्लांट हैं उनको आप कॉर्नर में रख सकते हैं, जिससे वो सुंदर लगेंगे। और अगर आपके पास स्पेस कम है, बालकनी है या विंडो है, तो उसमें इस तरीके के कुछ गमले बनाएं और उसमें ज़रूर रखें। बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूंगी धीरे-धीरे। आपके पास अगर जगह है तो आप हैंगिंग बास्केट भी लगा सकते हैं, कुछ टांगने वाले गमले भी लगा सकते हैं, जिसमें आप बेल वाले पौधे लगा सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि बहुत महंगे महंगे पेड़ लगाकर आप अपने गार्डन को सुंदर बनाएं। और एक स्पेस ज़रूर रखें बैठने के लिए। अगर आपका बजट है तो आप झूला लगा सकते हैं, वरना एक टेबल चेयर रख सकते हैं। और अगर कुछ भी नहीं है तो आप एक उसमें दरी या कारपेट डाल सकते हैं, जिसमें आप कभी बैठ सकते हैं उसमें अच्छे तरीके से। और उस हर प्लांट को अच्छी तरह से नीट एंड क्लीन रखें और अच्छी तरह से उसको जमा के रखें। आप छोटे-छोटे गमलों को सेमी सर्कल भी जमा सकते हैं। तो बस आज इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।